नमस्कार दोस्तों, आपके अपने चैनल PURITY OF LIFE में मैं Neelam Shukla आपका बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। दोस्तों, तुलसी विवाह हिंदू धर्म का एक बहुत ही प्रमुख पर्व है, क्योंकि तुलसी विवाह के बाद ही सभी तरह के मांगलिक कार्यों की शुरुआत होती है। चातुर्मास का जो समय होता है, आषाढ़ शुक्ल पक्ष की देवशयनी एकादशी से लेकर लेकर Kartik Mass के शुक्ल पक्ष की Devउठनी एकादशी तक का जो समय होता है, उस समय में श्री हरि विष्णु योग निद्रा की अवस्था में होते हैं और तब तक किसी भी तरह का कोई विवाह इत्यादि मांगलिक कार्य नहीं होता है। तो जब भगवान श्री हरि विष्णु Dev Uthani Ekadashi के दिन जागृत अवस्था में आते हैं तो तुलसी और शालिग्राम का विवाह संपन्न किया जाता है और उसके बाद ही सभी तरह के मांगलिक कार्यों की शुरुआत हो जाती है। दोस्तों, तुलसी विवाह का शास्त्रों में बहुत अधिक महत्व बताया गया है। इस विवाह को करने से कन्यादान के बराबर का पुण्य फल प्राप्त होता है। इस विवाह को करने से सभी तरह के जो हमारे दोष होते हैं, जो हमारे पाप होते हैं पूर्व जन्म के, वो सभी पापों से, सभी दोषों से हमें मुक्ति मिलती है। भगवान श्री हरि विष्णु और माँ लक्ष्मी की, माँ तुलसी की हमें कृपा मिलती है। दोस्तों, ये जो इस बार का साल 2020 का जो तुलसी विवाह है और Dev Uthani Ekadashi है, इसे लेकर लोगों के बीच में एक भ्रम की स्थिति है। तिथियों को लेकर जो पंचांग में भेद है, इसकी वजह से लोगों के बीच में, भक्तों के बीच में भी असमंजस की स्थिति है, क्योंकि शुक्ल पक्ष की जो एकादशी तिथि है उसी दिन भगवान श्री हरि विष्णु का विवाह किया जाता है। Kartik Mass की जो शुक्ल पक्ष की एकादशी होती है उसे Dev Uthani Ekadashi की कहा जाता है। और जब भगवान श्री हरि विष्णु जागते हैं तो सबसे पहली प्रार्थना अपनी जो प्रिया है, हरिप्रिया कही जाती हैं तुलसी, उनकी सुनते हैं। तो पहले उनका विवाह संपन्न किया जाता है, उसके बाद ही सभी तरह के मांगलिक कार्य होते हैं। तो साल 2020 में जो एकादशी तिथि है 25 नवंबर को प्रारंभ हो रही है और 26 नवंबर को समाप्त हो रही है। वहीं 26 नवंबर को तुलसी विवाह का आयोजन कुछ लोग बता रहे हैं और कुछ लोगों का कहना है कि 25 नवंबर को तुलसी का विवाह किया जाएगा। ऐसा इसलिए क्योंकि कई जगहों पर कई भक्तों का मानना है एकादशी तिथि के दिन माँ तुलसी और शालिग्राम का विवाह किया जाता है और कई भक्तों का मानना द्वादशी तिथि के दिन भी है कि द्वादशी तिथि के दिन भी तुलसी विवाह किया जाता है। दोस्तों, Kartik Mass की शुक्ल पक्ष की Dev Uthani Ekadashi किस दिन है मैं आपको बताती हूँ। दोनों ही तिथियां मैं आपको बताती हूँ किस तरह से आपका व्रत है, कब आप व्रत कर रहे हैं और किस तरह से आपको माँ तुलसी का विवाह किस समय में करना है। एकादशी तिथि का प्रारंभ जो है 25 नवंबर सुबह दो बजकर बयालीस मिनट पर हो रहा है। सुबह मतलब मध्यरात्रि में, 25 नवंबर की मध्यरात्रि में दो बजकर बयालीस मिनट पर ये तिथि प्रारंभ हो रही है, जो कि समाप्त हो रही है 26 नवंबर सुबह पाँच बजकर दस मिनट पर।
द्वादशी तिथि प्रारंभ हो रही है 26 नवंबर सुबह पाँच बजकर दस मिनट से और द्वादशी तिथि समाप्त हो रही है 27 नवंबर सुबह सात बजकर छियालीस मिनट पर। तो दो, दोनों ही तिथियां आपके सामने हैं। 25 नवंबर को हमें पूरे दिन एकादशी तिथि प्राप्त हो रही है, जो कि उदया तिथि भी है, और सुबह तक ये पूरी एकादशी तिथि रहेगी। तो 25 नवंबर को एकादशी का व्रत है और एकादशी के व्रत के दिन ही, Dev Uthani Ekadashi के व्रत के दिन ही हमें तुलसी विवाह संपन्न कराना है। अब कुछ भक्त जो कि द्वादशी तिथि के दिन तुलसी विवाह संपन्न कराते हैं, वो 26 नवंबर को भी तुलसी विवाह संपन्न कराएंगे और 26 नवंबर को ही वो एकादशी का व्रत रख रहे हैं। दोनों ही तिथियां श्रेष्ठ हैं। तो जैसा आपके यहाँ हो रहा है, आपके आसपास का जो एटमॉस्फेयर है, जिस जगह पर जिस तरह की चीज़ें हो रही हैं, उसी तरह से आप इस व्रत को करें और इस त्योहार को करें। 25 नवंबर को एकादशी तिथि का पारणा और व्रत कब है, कब करना है, इस पर वीडियो बनी हुई है, आप उसे ज़रूर देखें। उसमें पूरी वीडियो आपको पारण का शुभ समय भी है और व्रत की कथा भी है। 26 नवंबर को भी अगर तुलसी विवाह कर रहे हैं तो उस दिन आपको व्रत करना होगा और शाम के समय ही तुलसी का विवाह हमेशा कराया जाता है, जो गोधूली वेला का समय होता है। तो शाम के समय आप तुलसी का विवाह संपन्न कराएं। 25 नवंबर को Dev Uthani Ekadashi का व्रत है और 25 नवंबर को ही तुलसी विवाह संपन्न कराया जाएगा। तुलसी पूजन की विधि क्या होती है? वैसे तो दोस्तों मैंने तुलसी विवाह घर पर खुद से कैसे संपन्न करें, इस पर पूरी वीडियो मैंने बनाई हुई है, आप उस वीडियो को ज़रूर देखें। उसमें डिटेल से वीडियो बनी हुई है कि किस तरह से आप बिना किसी ब्राह्मण को बुलाए इस विवाह को स्वयं ही अपने परिवारजनों के साथ संपन्न करा सकते हैं। दोस्तों तुलसी विवाह का महत्व बहुत अधिक है। तुलसी विवाह को करने से सभी तरह के पुण्य फलों की प्राप्ति होती है। श्री हरि विष्णु और माँ लक्ष्मी की कृपा हमें प्राप्त होती है। सुखी और समृद्ध जीवन की प्राप्ति होती है। सुहागिन स्त्रियों को ये विवाह अवश्य संपन्न कराना चाहिए, इससे अखंड सौभाग्य की प्राप्ति होती है। तुलसी विवाह कैसे करना चाहिए, तुलसी विवाह की पूजन विधि क्या है? तो तुलसी विवाह के दिन आपको प्रातःकाल जल्दी उठना है। तुलसी के पौधे के चारों तरफ आप गन्ने का मंडप बनाएं। तुलसी के पौधे के ऊपर आज लाल चुनरी अर्पित करनी है और तुलसी के पौधे को श्रृंगार की सभी चीजें आज हमें अर्पित करनी है। पहले पूजा हमें श्री गणेश भगवान की करनी है, उसके बाद शालिग्राम की विधिवत पूजा करनी है। भगवान शालिग्राम की मूर्ति का सिंहासन हाथ में लेकर तुलसी जी की सात परिक्रमा करानी है। इस तरह से ये विवाह संपन्न होता है। इस समय में आप मंगल गीत गा सकते हैं। इस समय में विष्णु सहस्त्र के मंत्रों का जाप करें, विष्णु सहस्त्रनाम के मंत्रों का जाप करें, तुलसी के मंत्रों का जाप करें। पूरे समय आपको आज शाम के समय देव दीपावली मनानी है। जैसे कि पूरे घर में आपको दिए जलाने हैं, अपने घर के हर कमरे में आप दीप प्रज्वलित करें। माँ तुलसी के सामने जो तुलसी का जो चौरा बना रहे हैं उसके सामने पूरी तरह से आप दीपों से प्रज्वलित करें। चारों तरफ बहुत सारे दीपक जलाएं आप। तिल के तेल का आपको दीपक जलाना चाहिए आज।
पूरे घर में आपको दीप जलाना चाहिए। दीपावली की तरह अपने घर के मुख्य द्वार पर भी आप दीपक जरूर प्रज्वलित करें। इस तरह से आज आपको दीपदान करना है। दीपदान का आज विशेष महत्व है। आज आपको पीपल के वृक्ष के नीचे भी दीपदान अवश्य करना चाहिए। किसी ब्राह्मण को दान अवश्य करना चाहिए। किसी भी सामग्री का आप दान कर सकते हैं। अन्न का, वस्त्र का, अपने सामर्थ्य के अनुसार आप पैसों का दान कर सकते हैं। तुलसी विवाह अगर आप करा रहे हैं तो तुलसी का दान अवश्य करें। आप तुलसी किसी मंदिर में ले जाकर या किसी ब्राह्मण को दान अवश्य करें। आज के दिन आपको विष्णु मंदिर में जाकर दीपदान अवश्य करना चाहिए। भगवान विष्णु के सामने आपको सफेद मिठाई या खीर का भोग अवश्य लगाना चाहिए। भगवान शिव जी के मंदिर में जाकर आपको दीपदान करना चाहिए। अपने घर के मंदिर में आप रात्रि के समय में अखंड दीपक अवश्य प्रज्वलित करें, जो कि पूरी रात्रि जलता रहे और वो शुद्ध घी का होना चाहिए। इस तरह से आज आप जो पूरे समय आप दीपदान करने वाले हैं रात्रि के समय में, ये दीपक आपके जीवन में बहुत सारी रोशनी लेकर आते हैं। आपके जीवन की जो परेशानियां हैं उसे दूर हो करते हैं और जो भी संकट आपके जीवन में आने वाले होते हैं वो सभी संकट दूर होते हैं, सभी तरह के अंधेरे दूर होते हैं दीपदान करने से। और एकादशी के दिन, Dev Uthani ekadashi के दिन दीपदान का विशेष महत्व है। तो आप कोशिश करें दीपदान करने की अधिक से अधिक। मंदिरों में, जलाशय के किनारे, किसी वृक्ष के नीचे, तुलसी के नीचे, अपने घर में हर तरफ दीपदान करें, जिससे कि आपके जीवन में सभी अंधेरे दूर हो, आपका जीवन रोशन हो, सुखमय हो और आपके जीवन की सभी समस्याएं दूर हो। भगवान श्री हरि विष्णु और माँ लक्ष्मी की कृपा आपको प्राप्त हो। इसके लिए आज आप तुलसी और शालिग्राम की विधिवत पूजा अवश्य करें। अगर आप व्रत करते हैं बहुत अच्छी बात है, नहीं करते हैं कोई बात नहीं। आज के दिन आपका भोजन सात्विक होना चाहिए। किसी भी तरह का मांस, मदिरा या लहसुन प्याज डला हुआ भोजन आपको आज ग्रहण नहीं करना चाहिए। चावल का त्याग आपको आज जरूर करना चाहिए। इस तरह से अगर आप करते हैं तो व्रत नहीं भी करते हैं तो आपको इस व्रत का और इस जो तुलसी विवाह है इसका फल आपको प्राप्त होता है। आपका जीवन सुखमय और सुंदर बनता है। दोस्तों, उम्मीद करती हूँ तुलसी विवाह से जुड़ी जो भ्रम की स्थिति थी वो आपकी इस वीडियो से ज़रूर दूर हो जाएगी। आपको अगर आज की वीडियो थोड़ी सी भी अच्छी लगी हो, थोड़ी सी भी आपको हेल्पफुल हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें, शेयर करें इसे फैमिली और फ्रेंड्स के साथ। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल बटन को प्रेस कर लें। इससे ये होगा कि इस तरह की वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको समय पर मिल जाएगी। मैं मिलती हूँ आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।